नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में मैट्रिक की कॉपियों के मूल्यांकन के बाद कल से toppers का हो सकता है verification. wrestling championship में Bihar के युवाओं ने जीता इनाम। फर्जी शिक्षकों की सूची आते ही कई शिक्षक स्कूल से हुए फरार। Bihar में Mukhiya से लेकर Sarpanch को मिलेगी training. टेस्ट मैच जीतने के बाद भारतीय टीम ने बनाया रिकॉर्ड। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में मैट्रिक की कॉपियों के मूल्यांकन के बाद कल से toppers का हो सकता है verification. Bihar में आज मैट्रिक की कॉपियों के मूल्यांकन की प्रक्रिया समाप्त होने की बात कही गई है। इसके बाद कल से इंटर के toppers का verification हो सकता है। इसके बाद जल्द ही रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। वहीं 250 मूल्यांकन केंद्र बनाए गए थे। पटना में 11 मूल्यांकन केंद्रों की स्थापना की गई थी। बताया जाता है कि 15 march के बाद इंटर की परीक्षा परिणामों की घोषणा की जाएगी। वहीं तेरह लाख चार हजार तीन सौ बासठ छात्र और छात्राओं ने इंटर की परीक्षा दी थी। इसमें छात्रों की संख्या छह लाख सतहत्तर हजार नौ सौ इक्कीस और छात्राओं की संख्या छह लाख छब्बीस हजार चार सौ इकतीस है। एक फरवरी से बारह फरवरी तक परीक्षा का आयोजन किया गया था। बीस march तक रिजल्ट जारी हो सकता है। Bihar में म्यूजियम नारी शक्ति को दर्शाने वाली प्रदर्शनी का शुभारंभ। Bihar Museum में नारी शक्ति को प्रदर्शित करने वाले रेट्रोस्पेक्टिव प्रदर्शनी की शुरुआत की गई है। बताया जाता है कि इसके बाद लोग 2000 साल पुराने इतिहास से रूबरू होंगे। कला प्रेमियों के सामने कला की प्रदर्शनी लगाई गई है। आपको बता दें कि रेट्रोस्पेक्टिव प्रदर्शनी 15 से अधिक लगाई गई है। वहीं इसमें दो प्रदर्शनी मात्र दो महीने के लिए लगाई गई है। आपको बता दें कि Bihar संग्रहालय के महानिदेशक अंजानी कुमार के प्रदर्शनी से उद्घाटन किया है। इस दौरान दो पुस्तकों में भी विमोचन किया गया है। Bihar में मौसम का एक बार फिर से बदला मिजाज। Bihar में मौसम का एक बार फिर से मिजाज बदल गया है। राज्य में पश्चिमी विक्षोभ का असर देखने को मिलेगा। मौसम विभाग के अनुसार दिन में गर्मी लगेगी, लेकिन रात में ठंड सताएगी। वहीं धूप भी खिलेगी। मौसम विभाग ने कहा है कि 9 से 13 march तक ठंडी हवा सताएगी। इधर सुबह में गर्म कपड़े पहनने की सलाह दी गई है। आपको बता दें कि पहाड़ों में बर्फबारी हुई है, इस कारण तापमान से 2 से 3 डिग्री की गिरावट देखने को मिल सकती है। वहीं पछुआ हवा के कारण लोगों को सुबह और रात में ठंड का एहसास हो सकता है। दिन चढ़ने के साथ ही तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की जाएगी। मौसम विभाग के मुताबिक फिलहाल यही स्थिति एक सप्ताह तक रहने वाले हैं। फर्जी शिक्षकों की सूची आते ही कई शिक्षक स्कूल से हुए फरार। बांका में फर्जी शिक्षकों की सूची आते ही कई शिक्षक स्कूल से फरार हो गए हैं। वहीं कुछ टीचर छुट्टी लेकर जा चुके हैं। शिक्षा विभाग की ओर से कई शिक्षक के वेतन को भी बंद कर दिया गया है। एक प्रमाण पत्र दो शिक्षक की बहाली का मामला सामने आया है। इस लिस्ट में बांका से छियालीस शिक्षक हैं। वहीं शिक्षा विभाग ने इन टीचर के लिस्ट को तैयार कर इनका वेतन रोका है। वहीं इन शिक्षकों को 18 march को सत्यापन के लिए बुलाया गया है।
इसके बाद शिक्षकों में हड़कंप मच गया है। जानकारी के अनुसार ये सभी मामले नियोजित शिक्षक से जुड़े हुए हैं। वहीं सत्यापन के बाद सच्चाई का पता चलेगा, साथ ही इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। रेसलिंग championship में Bihar के युवाओं ने जीता इनाम। Bihar open state arm wrestling championship में Bihar के युवाओं ने हिस्सा लिया था। पटना में ये प्रतियोगिता आयोजन की गई थी, जिसमें Bihar के कई जिलों से पहुंचे खिलाड़ियों ने भाग लिया था। प्रतियोगिता में जीतने वाले खिलाड़ियों को कैश प्राइज और सर्टिफिकेट दिया गया है। championship में बत्तीस कैटेगरी थी, इसमें सोलह सीनियर, बारह जूनियर, दो फीमेल और दो मास्टर्स शामिल हुए। जानकारी के अनुसार राज्य के अलग अलग जिलों से आए करीब तीन सौ खिलाड़ियों ने इस प्रतियोगिता में हिस्सा लिया है। Bihar में Mukhiya से लेकर Sarpanch को मिलेगी training. Bihar में अब नीतीश सरकार Mukhiya Sarpanch से लेकर अफसर से अधिकारियों को training देगी। जनप्रतिनिधि अधिकारी और कर्मचारियों के लिए अलग अलग training बैच चलाया जाएगा। इस दौरान इन्हें नियम और कानून की training दी जाएगी। त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थाओं के बेहतर संचालन के लिए सरकार ने ये फैसला लिया है। वहीं सोनपुर में Bihar राज्य पंचायत संसाधन केंद्र भवन का निर्माण किया जाएगा। ये भवन दो मंजिला होगा और ये प्राचार्य और प्रोफेसर के लिए आवास की भी का भी निर्माण किया जाएगा। पंचायती राज विभाग ने पंचायत संसाधन केंद्र भवन का प्रस्ताव तैयार किया है और इसे लोक वित्त समिति को भेज दिया है। BPSC Phase-2 में बहाल शिक्षक आज के बाद नहीं ज्वाइन कर सकेंगे स्कूल। बीपीएससी के द्वारा Phase-2 में बहाल शिक्षक आज के बाद स्कूल ज्वाइन नहीं कर सकेंगे। स्कूलों में योगदान देने की अंतिम तारीख 10 march है। वहीं इससे पहले योगदान की तारीख 28 फरवरी थी, लेकिन अधिक से अधिक शिक्षकों की बहाली हो सके और स्कूल में पढ़ाने पहुंचे, इसके लिए योगदान की तारीख को बढ़ा दिया गया था। लेकिन दूसरे चरण से बहाल स्कूल के नए टीचर 11 march से विद्यालयों को ज्वाइन नहीं कर सकेंगे। राज्य में पचहत्तर हजार पाँच सौ अड़तालीस नए शिक्षकों को नियुक्ति पत्र मिला था। दूसरे चरण में सबसे अधिक नियुक्ति पत्र पश्चिम चंपारण के शिक्षकों को दिया गया था। इसकी संख्या 5,260 थी, जबकि मधुबनी के 3,945 शिक्षक अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपा गया था। इस तरह से Bihar में दूसरे चरण में हजारों शिक्षकों की बहाली हुई थी। 4000 से अधिक TB के मरीजों के लिए राशि स्वीकृत। 4120 TB के मरीजों के लिए एक लाख दस करोड़ की राशि स्वीकृत हुई है। इसमें से बावन दशमलव पाँच तीन की राशि का भुगतान भी किया जा चुका है। मालूम हो कि TB के मरीजों को इलाज होने तक हर महीने प्रोत्साहन राशि का भुगतान किया जाता है। इसी कड़ी में विभाग की ओर से राशि का भुगतान किया गया है। कई लाभुकों के खाते में राशि जा चुकी है। march के महीने में ही विभाग के द्वारा आवंटित राशि को लोगों के खाते में भेज दिया जाएगा। नौवीं कक्षा में क्षमता के अनुरूप होगा नामांकन। नौवीं कक्षा में क्षमता के अनुरूप ही नामांकन होगा। नौवीं कक्षा में क्षमता से अधिक नामांकन नहीं लिया जाएगा। Bihar शिक्षा विभाग ने इसके लिए नए गाइडलाइन जारी किए हैं। शिक्षा विभाग के माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को इस संबंध में पत्र लिखा है और क्लास की क्षमता के अनुसार ही दाखिला लेने के लिए कहा गया है। इस पत्र में यह भी कहा गया है कि जिस स्कूल से विद्यार्थियों ने आठवीं कक्षा की पढ़ाई की हो उस स्कूल से ही वो नौवीं क्लास से भी पढ़ाई करेंगे। वहीं अगर किसी छात्र ने मध्य विद्यालय से आठवीं की परीक्षा पास की हो तो उसका दाखिला उसी पंचायत या स्थानीय निकाय में कराया जाएगा।
Manager और cashier ने मिलकर बैंक को लगाया करोड़ों का चूना। Bihar के सीतामढ़ी के उत्तर Bihar ग्रामीण बैंक के शाखा बरगनिया में Manager और cashier ने बैंक को तीन करोड़ साठ लाख का चूना लगाया है। इसके बाद इनके खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। वर्तमान शाखा प्रबंधक नितिन कुमार के आवेदन पर तत्कालीन cashier को आरोपी बनाया गया है। इसमें अवैध निकासी की बात कही गई है। वहीं ग्राहकों की भीड़ को देखते हुए दोनों आरोपी फरार हो गए हैं। इन पर कार्रवाई करते हुए इन्हें सस्पेंड कर दिया गया है। पुलिस इस मामले में एफआईआर दर्ज करके आगे की कार्रवाई में जुटी हुई है। Lok Sabha चुनाव की तैयारियों में जुटी आरजेडी। राजद Lok Sabha चुनाव की तैयारियों में जुट गई है। हर एक पंचायत और बूथ स्तर पर तैयारी की जा रही है। वार रूम से सभी तैयारियों की निगरानी रखी जा रही है। इसके लिए आरजेडी कार्यालय के ऊपरी तल्ले पाए बड़े से कमरे में छह कंप्यूटर भी लगाए गए हैं। उन कंप्यूटर पर तकनीकी के विशेषज्ञों की तैनाती भी की गई है। राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव और Bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव खुद अपने स्तर से चुनाव के कार्यों की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। वहीं Lok Sabha चुनाव की तैयारियों और अन्य महत्वपूर्ण निर्णयों के लिए कंट्रोल रूम तैयार किया गया है। Sushil Modi ने Lalu Yadav पर बोला हमला। बीजेपी नेता Sushil Modi ने लालू परिवार पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि Subhash Yadav जैसे दर्जनों लोग लालू परिवार के मनी लॉन्ड्रिंग मशीन है। वह पूर्व डिप्टी सीएम ने कहा है कि बालू माफिया Subhash Yadav, अरुण यादव, भोला यादव, पूर्व एमएलए अबू दोजाना और शराब कारोबारी विनोद जायसवाल लालू परिवार के लिए मनी लॉन्ड्रिंग की मशीन है। वहीं आयकर प्रवर्तन निदेशालय और केंद्रीय जांच ब्यूरो इनके ऊपर हाथ डालती है तो इन बातों की जानकारी सामने आती है, लेकिन इनके बारे में जवाब देने के बदले ये लोग ईडी और सीबीआई की कार्रवाई पर सवाल उठाते हैं। Sushil Modi ने कहा है कि राजद ने 2019 के संसदीय चुनाव में Subhash Yadav को चतरा से टिकट दिया था। मोतिहारी के बीजेपी सांसद ने चुनाव नहीं लड़ने का किया ऐलान। मोतिहारी से बीजेपी सांसद राधा मोहन सिंह ने बड़ी घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि वो अब चुनाव लड़ने के मूड में नहीं है और अब चुनाव नहीं लड़ेंगे। मोतिहारी की Lok Sabha सीट से अब बीजेपी का कोई कार्यकर्ता ही चुनाव लड़ेगा। हालांकि सीट को लेकर बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता शहनवाज हुसैन ने कहा था कि एक राधा मोहन सिंह एक फैक्टर हैं और इनके आशीर्वाद के बिना कुछ भी नहीं हो सकता है। 400 पार करने के लिए उनका आशीर्वाद जरूरी है। वहीं साल 2019 के Lok Sabha चुनाव में राधा मोहन सिंह ने कहा था कि ये उनका आखिरी चुनाव है। वहीं अब उन्होंने कहा है कि उन्हें विश्वास है कि इस चुनाव में भाजपा की जीत होगी और जनता जाति, बिरादरी और धर्म से ऊपर उठकर नरेंद्र मोदी को जीत में मदद करेगी। Lalu Yadav के करीबी Subhash Yadav गिरफ्तार। Lalu Yadav के करीबी Subhash Yadav की गिरफ्तारी हुई है। ईडी ने बड़ी कार्रवाई करते हुए इन्हें गिरफ्तार किया है। साथ ही कोर्ट में भी इनकी पेशी हुई है। इसके बाद इन्हें न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। भारी सुरक्षा के बीच Subhash Yadav को बेऊर जेल में लाया गया है। मालूम हो कि बीते दिन ईडी ने Subhash Yadav के घर पे छापेमारी की थी। इसके बाद इनके घर से करोड़ों के कैश बरामद किए गए थे। वहीं अब इन्हें गिरफ्तार कर कोर्ट में पेशी के बाद जेल भेज दिया गया है। Subhash Yadav के ठिकानों से जमीन से जुड़े दस्तावेज और कागजात भी बरामद हुए थे। साल 2019 के Lok Sabha चुनाव में Subhash Yadav आरजेडी के प्रत्याशी थे।
टेस्ट मैच जीतने के बाद भारतीय टीम ने बनाया रिकॉर्ड। टेस्ट मैच जीतने के बाद भारतीय टीम ने आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के पॉइंट टेबल में शीर्ष स्थान को बढ़िया कर लिया है। टीम इंडिया से हार के बाद इंग्लैंड का हाल सही नहीं है। टेस्ट मैच जीतने का फायदा भारतीय टीम को ICC world test championship point table में भी देखने को मिला है। टीम ने डब्ल्यूटीसी पॉइंट टेबल के में शीर्ष पर अपनी जगह और बेहतरीन कर ली है। आपको बता दें कि धर्मशाला में पारी और चौंसठ रन की जीत से नौ मैच में भारत का प्रतिशत अंक चौंसठ दशमलव पाँच आठ से अड़सठ दशमलव पाँच एक हो चुका है। इधर न्यूजीलैंड सात प्रतिशत के अंक के साथ दूसरे स्थान पर बनी हुई है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है नुन्नू, गोलू कुमार, वेद प्रकाश, गोनर शर्मा, मोहम्मद साकिर हुसैन, रवि कुमार राम, उमेश ऋषिदेव, सादुल्ला पालवी, संतोष कुमार, रंजीत मिश्रा, राकेश मिश्रा, धनंजय कुमार, संजय कुमार, अमरजीत यादव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, क्या आपके क्षेत्र में अभी भी ठंड का एहसास हो रहा है? यदि हाँ तो आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।